Hello everyone, good evening to all of you. तो हर संडे हम डिस्कस करते हैं एक previous year question from UPSC commerce optional paper. तो आज की क्लास के लिए मैंने topic उठाया है accounting for share capital transactions. So let's begin. तो देखते हैं आज हम कौन सा क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का क्वेश्चन गिवन है कि RS Limited issued a prospectus inviting application for 20,000 shares of rupees 10 each at a premium of 2 per share as per. मतलब जो क्वेश्चन गिवन है वो किस पे इशू किया गया है, जो शेयर्स इशू करे गए हैं प्रीमियम पे इशू करे गए हैं। कैसे कैसे मनी रिसीव्ड हो रही है, एप्लीकेशन में 2 रुपीज, अलॉटमेंट में 5 रुपीज, इंक्लूडिंग प्रीमियम लिखा हुआ है। इंक्लूडिंग प्रीमियम का मतलब क्या है, मतलब 3 रुपीज हमारे फेस वैल्यू के हो गए और 2 रुपीज क्या हो गए, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व हो गया हमारा। फर्स्ट कॉल पे कंपनी ने मंगवाए हैं 3 रुपीज और सेकंड और फाइनल कॉल पे मंगवाए हैं 2 रुपीज। तो मतलब जो प्रॉपर बाइफर्केशन हो गया ये हो गया 2 रुपीज एप्लीकेशन पे, 5 रुपीज अलॉटमेंट में जिसमें से 3 रुपीज फेस वैल्यू के और 2 रुपीज सिक्योरिटी प्रीमियम के, 3 रुपीज फर्स्ट कॉल के एंड 2 रुपीज फाइनल कॉल के। आगे क्या बोला हुआ है, applications were received for rupees for 30,000 shares and pro rata allotment was made on the application for 24,000 shares. तो हमारे पास क्या हुई है कंपनी के पास, ओवर सब्सक्रिप्शन ऑफ शेयर्स। और ओवर सब्सक्रिप्शन के केस में कंपनी ने क्या करा है, प्रो राटा अलॉटमेंट किया है। प्रो राटा अलॉटमेंट में कंपनी ने क्या किया है, जो 30,000 शेयर्स रिसीव्ड हुए थे एप्लीकेशन में से, उसमें से 24,000 को तो शेयर्स दे दिए। 24,000 के कितने शेयर्स दिए होंगे, 20,000 शेयर्स, और बचे हुए 6,000 को कंपनी ने रिजेक्ट कर दिया। Excess money paid on application was utilized over towards allotment money. तो ये हमें दे रखा है कि जो एक्स्ट्रा पैसा है एप्लीकेशन का वो कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, अलॉटमेंट में। तो नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दे रखी है, Khera to whom 400 shares were allotted failed to pay allotment money. On her subsequent failure to pay the first call, her shares were forfeited. Similarly, Suri, the holder of 600 shares, failed to pay two calls and her shares were forfeited after the second call. Out of these forfeited shares, 800 shares were reissued to Gopal, credited as fully paid for rupees 9 per share. The whole Khera shares were being included. Pass the necessary journal entries in the books of RS Limited. तो हमें कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे रखी है। मतलब सबसे पहले प्रीमियम का केस है ये। प्रीमियम के साथ साथ दो शेयर होल्डर्स के हमें अकाउंट फॉरफिट करने हैं, शेयर्स को फॉरफिट करना है और उसके बाद हमें री इशू की एंट्री पास करनी है। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन हो गया।
अब जब हमारा पारा ओवर सब्सक्रिप्शन का केस होता है और प्रो राटा अलॉटमेंट कर रही होती है, तो हमने डिस्कस किया हुआ है कि सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, वर्किंग नोट में एक टेबल क्रिएट कर लेंगे जिससे हमें जर्नल एंट्रीज पास करना बहुत आसान हो जाएगा। तो चलो एक जल्दी से हम जाके वर्किंग नोट्स पे एक टेबल वर्किंग नोट क्रिएट कर लेते हैं, टेबल क्रिएट कर लेते हैं, जिसमें हमने बताया था कि भाई इस टेबल को क्रिएट करने से हमें जो एप्लीकेशन मनी है उसे ट्रांसफर करना बहुत आसान हो जाता है। देखो जो टोटल एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड हुई है थर्टी थाउजेंड एप्लीकेशन रिसीव्ड हुई है और उसमें से हमने अलॉटेड कितने करे हैं, सिर्फ ट्वेंटी थाउजेंड। और क्या था कि भाई जिन्होंने ट्वेंटी फोर थाउजेंड के लिए अप्लाई किया था उन्हें हमने अलॉट कर दिए हैं ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स, बाकी सिक्स थाउजेंड शेयर होल्डर्स को हमने कुछ भी अप्लाई नहीं किया, अलॉट कुछ भी नहीं किया। और साथ साथ गिवन क्या था, एक बार वो दोबारा क्रिएट कर लें। हमारा टू रुपीज एप्लीकेशन मनी में था, फाइव रुपीज हमारा अलॉटमेंट में था, थ्री हमारा face value, two rupees premium का, और हमारा थ्री रुपीज हमारा फर्स्ट कॉल का और टू रुपीज हमारा सेकेंड एंड फाइनल कॉल का। यही अमाउंट थी three two, uh, two five three two, बिल्कुल ठीक। अब अमाउंट कैसे ट्रांसफर करेंगे, देखो जब कोई भी शेयर होल्डर अप्लाई करता है तो वो क्या मनी पे करता है, एप्लीकेशन मनी पे करता है। तो जब इन्होंने ट्वेंटी फोर थाउजेंड वालों ने अप्लाई करा होगा तो इन्होंने एप्लीकेशन मनी पे करी होगी। एप्लीकेशन मनी कितनी की है, टू रुपीज की। तो ट्वेंटी फोर का टू, ट्वेंटी फोर इंटू टू कितना आ गया, मतलब इन्होंने टोटल मनी पे कितनी करी होगी, फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज। ऐसे ही सिक्स थाउजेंड वालों ने जब अप्लाई किया होगा उन्होंने भी अपनी एप्लीकेशन मनी पे करी होगी। एप्लीकेशन मनी कितनी है, टू रुपीज। टोटल इन्होंने अमाउंट कितनी पे करी होगी, ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज। मतलब जो कंपनी को टोटल अमाउंट रिसीव्ड हुई है एप्लीकेशन पे वो कितनी हुई होगी, forty eight plus twelve, sixty thousand rupees, है ना, यही हुआ होगा। अब हम नेक्स्ट काम क्या करेंगे, जिन सिक्स थाउजेंड शेयर होल्डर्स को हमने कुछ पे नहीं किया उनको क्या कर देंगे, पैसा सारा का सारा रिफंड कर देंगे। तो ट्वेल्व थाउजेंड तो हमारा रिफंड हो जाएगा, यही होगा। अब जो बचे हुए एप्लीकेशंस हैं और जो बचे हुए शेयर होल्डर्स हैं उनके साथ क्या करेंगे, क्वेश्चन में गिवन था जो एक्सेस एप्लीकेशन मनी होगी वो हम ट्रांसफर कर देंगे अलॉटमेंट के टुवर्ड्स, ठीक है। इनको अलॉट शेयर्स कितने करें हमने, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स। तो ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स पे टू रुपीज तो एप्लीकेशन मनी में रख लेंगे हम, तो फोर्टी थाउजेंड रुपीज तो एप्लीकेशन मनी के लिए रख लेंगे हम। बचे हुए एट थाउजेंड रुपीज हमारा क्या हो जाएगा, अलॉटमेंट का एडवांस हो जाएगा, ठीक है। तो एप्लीकेशन में जो ट्रांसफर होंगे वो फोर्टी थाउजेंड रुपीज, एट थाउजेंड का हमारा अलॉटमेंट का एडवांस आ जाएगा। इससे अब हम दो जर्नल एंट्रीज पास करते हैं, एप्लीकेशन मनी की एंट्री पास करने चलते हैं, ठीक है। चलें।
तो सबसे पहले होगा क्या हमारा, जब एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड होती है, जब एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड होती है, सबसे पहले एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड होगी तो हमारा बैंक अकाउंट डेबिट होगा। बैंक अकाउंट डेबिटेड कितनी अमाउंट से डेबिट होगा, जितनी हमें एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड हुई। टोटल अमाउंट एप्लीकेशन में कितनी रिसीव्ड करी थी हमने, 48 प्लस 12 60,000 रुपीज। और ये सारा सारा क्या पैसा क्यों आया हमारे पास, किस रीजन से आया है, to equity share application account. ये हमने एंट्री पास कर दी एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड करने की। नेक्स्ट एंट्री क्या होगी, जब हम एप्लीकेशन मनी को हमने जो रिसीव्ड करा है उसको ट्रांसफर करेंगे, तो ट्रांसफर करने की एंट्री क्या होगी, तो जो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन अकाउंट है उसे खत्म करना है, equity share application account debit 60,000 rupees. जो एप्लीकेशन का मेन पैसा है वो कहाँ ट्रांसफर हो जाएगा, मतलब जिनको हमने एक्सेप्ट कर लिया है, कंपनी ने एक्सेप्ट कर लिया है, वो सारा पैसा एप्लीकेशन का कहाँ ट्रांसफर कर देगी, share capital पे। तो share capital अकाउंट डेबिट होगा, क्रेडिट होगा। फिर जो रिफंड कर दिया है, जिनको हमने शेयर्स अलॉट नहीं करे हैं, वो अकाउंट क्रेडिट होगा। और जो एडवांस हमारे पास आ गया वो किस चीज के लिए आ गया, अलॉटमेंट के लिए, तो वो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट में ट्रांसफर हो जाएगा। यही तीन अकाउंट में होगा। तो यहाँ पे भी आप इक्विटी share capital लिख लीजिएगा। तो तीन जगह ट्रांसफर होगा। पहले रिफंड करेंगे, मतलब रिफंड करना है पैसा जिनको अलॉट, अलॉट नहीं हुआ, फिर जो एप्लीकेशन मनी एक्सेप्ट कर ली है उनका share capital में डालेंगे, और जो एडवांस आ रखा है उनका शेयर अलॉटमेंट में। और रिफंड की बजाय हम यहाँ पे बेटर रहेगा लिखें क्या पे, बैंक अकाउंट, क्योंकि बैंक से हमारा पैसा चला जाएगा, तो बैंक अकाउंट क्रेडिट होगा। रीजन क्या है, रिफंड रीजन है, है ना। अब कितनी कितनी अमाउंट है देखा एक बार टेबल जो हमने क्रिएट किया था। देखो एप्लीकेशन में ट्रांसफर हुआ 40,000 रुपीज, अलॉटमेंट में एडवांस आया 8,000 रुपीज और रिफंड कर रहे हैं हम 12,000 रुपीज। तो एप्लीकेशन में ट्रांसफर, जो एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर ली और कैपिटल में ट्रांसफर होगा 48,000 रुपीज, बैंक में रिफंड करेंगे 12,000 रुपीज, और जो अलॉटमेंट में एडवांस आया वो आया हुआ 8,000 रुपीज। तो ये एंट्री हो गई हमारी, फर्स्ट पार्ट हो गया कि हमने एप्लीकेशन मनी रिसीव्ड करी और एप्लीकेशन मनी को हमने ट्रांसफर कर दिया। नेक्स्ट टास्क होगा हमारे पास अलॉटमेंट मनी को ड्यू करना। तो अलॉटमेंट मनी की ड्यू करने की एंट्री क्या होती है, हम अलॉटमेंट मनी को ड्यू करेंगे, equity share allotment account debited.
To equity share capital account credited. और इस क्वेश्चन में जो हमने शेयर्स इशू करे हैं वो प्रीमियम पे करे हैं, और प्रीमियम कब, कौन कब चार्ज करा हमने अलॉटमेंट पे, तो हम किससे क्रेडिट और करेंगे, सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व से, to security premium reserve account. देखो टोटल शेयर्स हमारे थे कितने, 20,000 शेयर्स थे। 20,000 शेयर्स पे हमने एप्ली-, जो एप्लीकेशन अलॉटमेंट मनी मंगवाई है वो मंगवाई है 5 रुपीज। 20,000 शेयर्स पे 5 रुपीज, जिसमें से 3 हमारी, हमारी हो गई फेस वैल्यू और 2 रुपीज हो गया सिक्योरिटी प्रीमियम। तो पहले तो ये जो ट्रिप ट्रांस हमने मंगवाया तो ये अमाउंट क्या आ जाएगी, टू शेयर अलॉटमेंट आ जाएगा हमारे पास 20,000 इंटू 5, 1 लाख रुपीज। 1 लाख रुपीज में से 3 रुपीज तो हमारा फेस वैल्यू का था, तो वो हम ट्रांसफर करेंगे share capital में। तो 20,000 इंटू 3, 60,000 रुपीज हम ट्रांसफर करेंगे share capital में। और 2 रुपीज हमारा था सिक्योरिटी प्रीमियम का, तो 20,000 इंटू 2, 40,000 रुपीज हमारे चले गए सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में। सबसे पहले एप्लीकेशन मनी ड्यू और application money received, application money को ट्रांसफर किया। अलॉटमेंट मनी ड्यू, अब एंट्री होगी अलॉटमेंट मनी रिसीव करने की। रिसीव करने में हमारी एंट्री क्या होती है, bank account debited to equity share allotment account, यही एंट्री होती है। अब हमें पता करना है कि भाई कितनी अमाउंट हमें अलॉटमेंट में रिसीव्ड हुई। सबसे पहले टोटल रिसीव्ड कितनी होनी थी अमाउंट हमें, टोटल एप्लीकेशन में हमें अमाउंट रिसीव्ड होनी थी 1 लाख रुपीस। लेकिन क्या 1 लाख रुपीस रिसीव होगी? नहीं भैया, क्यों? पहले तो 8,000 रुपीस तो हमें ऑलरेडी एडवांस आया हुआ है, 8,000 रुपीस तो हमें एडवांस आया हुआ है। तो अब जिन्होंने एडवांस दे रखा है क्या वो दोबारा पे करेंगे? नहीं पे करेंगे। तो 1 लाख रुपीस में से 8,000 तो हमें एडवांस में रिसीव्ड हो रखा है, तो बच कितने गए, 1 लाख में से 8,000 रुपीस गए, तो ये अमाउंट आ गई हमारे पास 92,000। अब 92,000 क्या हमें एक्चुअली रिसीव्ड हुआ? नहीं, हमें क्वेश्चन में पड़ा था कि भाई अलॉटमेंट में भी हमारा क्या है, एक एप्लीकेशन, एप्लीकेशन है, एक शेयर होल्डर है जिसका नाम है खेरवा, जिसने अपनी अलॉटमेंट मनी पे नहीं करी है, जिसने अलॉटमेंट मनी पे नहीं करी है, तो इसकी अमाउंट को भी हम माइनस करेंगे। देखो खेरा को टोटल अलॉटेड कितने हुए थे, 4,000 शेयर्स अलॉटेड हुए थे। अब इसकी कैलकुलेशन देखना कैसे अमाउंट फाइंड करेंगे कि एप्लीकेशन में कितना रिसीव्ड हुआ है। वर्किंग नोट्स में जा रहा हूं, तो वर्किंग नोट्स नंबर टू हो गया ये। देखो जो खेरा था उसे अलॉटेड कितने थे, अगर मैं इस टेबल को कंटिन्यू रखूं, खेरा को अलॉटेड कितने थे, 400 शेयर्स, 400 शेयर्स। अब जब उसे अलॉट 400 शेयर्स हुए थे तो उसने अप्लाई कितने के लिए किया होगा? देखो जिन्होंने 24,000 के लिए अप्लाई किया था उन्हें 20,000 शेयर्स मिले। अगर जिसे 20,000, जिन्होंने 20, जिसको 20,000 शेयर्स मिले उसने अप्लाई कितने के लिए करा होगा, 24,000 के लिए। ऐसे ही खेरा ने 400 शेयर्स अलॉट हुए हैं उसे, तो उन्होंने अप्लाई कितने के लिए किया होगा, हम रेशियो से निकाल सकते हैं। देखो 24 वालों को हमने 20 दिए हैं, तो 24 बाय 20 इंटू 400 हो जाएगा कि 400 शेयर्स जिनको दिए हैं उन्होंने कितने अप्लाई करा होगा, ये अमाउंट आ जाएगी हमारी 480। मतलब खेरा ने टोटल अप्लाई करा होगा 480 शेयर्स के लिए। सर हम इसको डायरेक्टली माइनस क्यों नहीं कर रहे इसकी टोटल अमाउंट को अलॉटमेंट से, क्योंकि हमने क्या देखा था कि भाई जो अलॉटमेंट है उसमें कुछ एडवांस आया हुआ है, और जो एडवांस होगा ऑब्वियस है खेरा का भी तो एडवांस आ रखा होगा, खेरा ही नाम था ना, जो भी था के नाम था उनका भी एडवांस आ रखा होगा। अब वो तो उसने पे कर दिया, तो हमें उस चीज का ध्यान रखना है। अब के ने 480 उन्होंने अप्लाई करे थे, उन्हें अलॉटेड हुए थे 400। अब जब 480 अप्लाई करे थे तो उन्होंने एप्लीकेशन मनी कितने की दी होगी, 480 इंटू टू, 480 इंटू टू हो गया हमारे पास 960। 960 की एप्लीकेशन दी होगी, एप्लीकेशन मनी जो दी होगी उसमें से हमने एप्लीकेशन में ट्रांसफर कितने करे होंगे, 800 के, और अलॉटमेंट में कितना एडवांस रखा होगा, 160 रुपीज का, क्योंकि 400 इंटू टू एट हंड्रेड हो गया, तो बचा कितना 160। 160 का क्या है हमारा एडवांस है। अब ये है कि ये अमाउंट आ गई हमारी कि जो खेरा ने एडवांस दे रखा है अलॉटमेंट का। अब टोटल शेयर्स अलॉटेड हैं 400, ध्यान से देखना, टोटल शेयर्स अलॉटेड हैं 400। 400 पे अलॉटमेंट मनी पे करनी थी 5 रुपीज। 5 रुपीज का मतलब हो गया 400 इंटू फाइव, टू थाउजेंड रुपीज। 2000 रुपीज पे करने थे। 2000 में से जो हमारे 1200 रुपीज हो गए कैपिटल के और हमारा 800 हो गया प्रीमियम का। अब इसने, इन्होंने खेरा जी ने 2000 रुपीज में से हमें 160 का एडवांस दिया हुआ है, तो बच गए जो इन्होंने पेमेंट नहीं करी वो कितना हो जाएगा, 2000 माइनस 160। तो 2000 माइनस 160 हमारे पास आ गया।
1840 रुपीज, है ना। मतलब 1840 रुपीज का खेरा जी का अलॉटमेंट का मनी जो उन्होंने पे नहीं किया है। दोबारा समझाऊं, ध्यान से सुनना। खेरा जी को अलॉटेड शेयर्स थे 400, तो मैंने उन्होंने अप्लाई कितने का करा होगा, ये हमने रेशियो से, रेशियो से निकाल लिया, 480 अप्लाई करे थे, 480 पे उन्होंने एप्लीकेशन मनी दी होगी 960 की, 960 को हमने एप्लीकेशन में और अलॉटमेंट के एडवांस में ट्रांसफर करा होगा। जो एप्लीकेशन में ट्रांसफर करा वो 800 और जो अलॉटमेंट में करा 160 का एडवांस। मतलब खेरा जी ने 160 का एडवांस पे किया हुआ था। टोटल अलॉटमेंट में उन्हें पे कितना करना था, 5 रुपीज, 5 इंटू 400 2000 रुपीज, 2000 में से 160 का एडवांस आ रखा है, तो मतलब उन्होंने अलॉटमेंट में कितनी मनी पे नहीं करी, 1840 रुपीज की। अब हम वापसी चलते हैं अपने ऊपर एंट्री पास करने, तो एंट्री पास करने चलते हैं। एंट्री में देखो टोटल हमें मिलने थे 1 लाख रुपीस, 1 लाख रुपीस में से 8000 रुपीस का तो एडवांस आया हुआ था, तो अब ये अमाउंट तो मिलेगी नहीं, तो बस ये हो गए 92,000। 92,000 में से 1840 हमारा पेमेंट हमें एक शेयर होल्डर ने पे नहीं करी, तो टोटल अमाउंट जो हमारे पास रिसीव्ड हो रही होगी वो होगी 90,160 की, 90,160 की। मतलब 1 लाख में से पहले मैंने एडवांस माइनस किया, फिर खेरा जी का जो अमाउंट ड्यू है जो उन्होंने नहीं पे करी वो माइनस करी, ये अमाउंट आ गई हमारे पास कि जो अलॉटमेंट में कंपनी को रिसीव्ड होगी। ठीक है, अब अगला काम करें, पहले क्वेश्चन में जाके देख लेते हैं। जो अलॉटमेंट के बाद उन्होंने हमारा फर्स्ट कॉल भी पे नहीं करी है, तो फर्स्ट कॉल के बाद फॉरफीट करेंगे। और जो सूरी जी थे उन्होंने 2 कॉल्स पे नहीं करी है, मतलब उन्होंने फर्स्ट कॉल भी पे नहीं करी है और सेकंड कॉल भी पे नहीं करी है, उनके बाद फॉरफिट हुआ है। तो अब नेक्स्ट काम क्या है, सबसे पहले एप्लीकेशन का काम खत्म करा, application money received transfer, allotment money का काम खत्म करा, अलॉटमेंट मनी का काम कैसे खत्म करा, अलॉटमेंट मनी ड्यू करी और रिसीव करी। अब फर्स्ट कॉल को ड्यू करेंगे और फर्स्ट कॉल को रिसीव करेंगे। तो फर्स्ट कॉल को ड्यू करने की एंट्री क्या हो जाएगी, तो फर्स्ट कॉल को ड्यू करेंगे हमारी, तो equity share first call account, equity share first call account debited to equity share capital.
capital account. Total अभी तक कंपनी के पास कितने थाउजेंड, कितने शेयर्स अलॉटेड हैं, कितने इशूड हैं, 20,000 शेयर्स। 20,000 शेयर्स पे कितने की हमारी कॉल मनी थी, 3 रुपीस की, तो टोटल अमाउंट कितनी हो जाएगी, 60,000 रुपीस। 60,000 रुपीस कंपनी ने फर्स्ट कॉल को ड्यू कर दिया। 60,000 रुपीस कंपनी ने फर्स्ट कॉल को ड्यू कर दिया। अब बारी है रिसीव करने की, तो bank account debited to equity share first call account credited. अब हमें देखना है किन किन ने पे नहीं करा। अब पहली चीज जो अभी हमने अलॉटमेंट के केस में करा, क्या हमें फर्स्ट कॉल के केस में भी करना पड़ेगा? नहीं सर। क्यों नहीं करना पड़ेगा? क्योंकि फर्स्ट कॉल में तो कुछ एडवांस था ही नहीं, तो मतलब दोनों ने ही पे नहीं किया, पूरा पूरा अमाउंट पे नहीं किया। तो दोनों के शेयर्स कितने थे, 4,000 शेयर्स इनके थे और 600 शेयर्स इनके थे, 400 इनके थे और 600 इनके थे, मतलब टोटल 1000 शेयर्स पे कंपनी को फर्स्ट कॉल रिसीव नहीं हुई। तो 1000 शेयर्स मतलब 3 इंटू थाउजेंड, 3000 रुपीज कंपनी को रिसीव्ड नहीं हुए, बाकी हो गए होंगे। तो हमने ये लिख दिया 5000 रुपीज रिसीव्ड हो गए हैं। ठीक है, मतलब 400 शेयर्स खेरा जी के, 600 सूरी जी के, टोटल 1000 शेयर्स। 1000 शेयर्स पे फर्स्ट कॉल को हमने रिसीव नहीं किया है, तो 1000 इंटू 3, 3000 रुपीज कंपनी को रिसीव्ड नहीं होंगे। तो 60,000 माइनस 3000 हमारे पास अमाउंट आ गई 57,000 रुपीज। चले नेक्स्ट काम करने। पहला काम हो गया हमारा एप्लीकेशन का, अलॉटमेंट हो गई, फर्स्ट कॉल हो गई। अब हमें रुकना है, सेकंड कॉल को ड्यू करने से पहले एक काम दे रखा है। क्या काम दे रखा है? जो खेरा जी थे उनका हमने, खेरवा जी का हमने फॉरफिट कर दिया फर्स्ट कॉल के बाद, मतलब खेरवा जी के अकाउंट शेयर्स को हमें फॉरफिट करना है, खेरवा जी के शेयर्स को फॉरफिट करना है। चलो 400 शेयर से अब देखते हैं इनको फॉरफिट की एंट्री पास करते हैं सबसे पहले तो। तो फॉरफिट की एंट्री क्या होती है? सबसे पहले जो ट्रांसफर अमाउंट पूरी की पूरी इक्विटी share capital में करी थी उसे कैंसिल करना पड़ेगा, क्योंकि फॉरफिट कर रहे हैं। तो कैंसिल करने के लिए हम उसे क्या करते हैं, डेबिट करते हैं। तो टू पहला क्या जाएगा, equity share capital account debited. अगर सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व्ड रिसीव हो गया है तो कुछ नहीं करना, छोड़ देना है। अगर नहीं हुआ तो उसे कैंसिल करना है। और हमारे वाले केस में हमें सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व रिसीव नहीं हुआ है तो हमें उसे कैंसिल करना पड़ेगा। Security premium reserve account debited. फिर जो पैसा है या तो शेयर फॉरफिट में जाएगा जो रिसीव्ड हो गया, और जो हमारा पैसा जो मिलना था जिसको हमने ड्यू रखा हुआ है वो हमारा कैंसिल हो जाएगा। तो एक तो इक्विटी हमारा वो था, इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल थी जो उन्होंने पे नहीं करी थी, और इक्विटी शेयर अलॉटमेंट मनी थी जो उन्होंने पे नहीं करी थी। अब कई केसेस में क्या होता है, जब रिसीव नहीं होते तो हमारे पास ऑप्शन होता है हम कॉल इन एरियर्स का अकाउंट ओपन कर लें, तो वो मेथड भी बिल्कुल ठीक है। मैंने दूसरा मेथड ऑफ ऑप्शन चूज किया है कि मैं कॉल इन एरियर्स का अकाउंट नहीं खोल रहा, जो अमाउंट ड्यू है और रिसीव नहीं हुई है उसको उसी अकाउंट में पड़ी रहने दे रहा हूँ। ठीक है, आप कॉल इन एरियर्स अकाउंट भी खोल सकते थे। तो इक्विटी share capital में कितनी अमाउंट जाएगी, देखो टोटल मंगवाई कितनी थी हमने, टोटल इक्विटी में ट्रांसफर कितनी करी थी, ध्यान से देखना यहाँ पे। देखो टोटल जो हमारे पास था यही था 2 5 3 प्लस 2 3 और 2। अभी तक हमने मंगवाई कितनी है फर्स्ट कॉल तक। अब फर्स्ट कॉल में से share capital में कितनी अमाउंट ट्रांसफर होएगी, 2 प्लस 3 प्लस 2, मतलब टोटल 7 रुपीज। और हमारे जो सिक्योरिटी प्रीमियम में कितने थे, 2 रुपीज, तो मतलब जो 7 रुपीज है वो हमने share capital में ट्रांसफर करे होंगे। तो 7 इंटू 4 क्या हो जाएगा, 7 3, ये 7 नहीं हो जाएगा, 3 प्लस 3 6 7 8 हो जाएगा। तो ये हो जाएगा, ध्यान से देखना, तो 3 प्लस 3 6 प्लस 2 8, तो 8 रुपीज हमने share capital में ट्रांसफर करे होंगे रेदर देन 7, क्योंकि 2 प्लस करते तो 9 हो जाता, तो 8 प्लस 2 10 हो जाएगा। तो मतलब ध्यान से सुनना, दोबारा सुनो, अब तक जो हमने share capital में ट्रांसफर करा होगा वो अमाउंट कितनी करी होगी, 2 रुपीज, 3 रुपीज और 3 रुपीज। तो टोटल कितने हो गए, 3 प्लस 3 6 प्लस 2 8, 8 रुपीज को हमने share capital में ट्रांसफर करा होगा। इसको हमें कैंसिल करना है और 2 रुपीज सिक्योरिटी प्रीमियम वाले को कैंसिल करना है। तो 8 रुपीज हो गया हमारा जो share capital में जाएगा। अब 8 रुपीज तो एक शेयर का हो गया, टोटल शेयर कितने थे 400, तो 8 इंटू 400 3200 रुपीज हमारे क्या हो जाएंगे, share capital को कैंसिल कर देंगे। और सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व में 2 रुपीज थे, 4 इंटू 2 800 रुपीज। कितनी अमाउंट उन्होंने अलॉटमेंट में पे नहीं करी थी, ये हमने अभी कैलकुलेट करी थी ना, कितनी अमाउंट पे नहीं करी थी अलॉटमेंट में, उन्होंने पे नहीं करी थी 1840 रुपीज। तो अलॉटमेंट जो हमने ड्यू रखा हुआ था उसे कैंसिल कर दिया 1840 रुपीज। और फर्स्ट कॉल पे तो कुछ भी पे नहीं करा था, फर्स्ट कॉल थी हमारी 3 रुपीज की, 4 3 जा 1200 रुपीज। जो अमाउंट बच गई वो कितनी है, वो उन्होंने हमें पे कर दी थी। तो मतलब 4000 में से मैंने 4000 में से 1200 लेस 1840, 960 रुपीज। देखो 960 रुपीज हमारे को रिसीव्ड हुए थे उनसे।
जो अब हम कहाँ ट्रांसफर कर देंगे, हम खेरवा जी को पैसा वापसी नहीं करेंगे जब उनका फॉरफिट हो रहा है, हम वो पैसा अपने पास रख लेंगे और एक स्पेशल अकाउंट बना देंगे, शेयर फॉरफिटेड अकाउंट, उसमें डाल देंगे। अगर इसे टैली करना हो तो ये देखो टोटल उन्होंने पेमेंट कितनी करी थी यहाँ पे देख लो, एप्लीकेशन में हमें नाइन सिक्सटी रुपीज रिसीव्ड हुए थे उनसे, ठीक है। ये हमने शेयर फॉरफिट कर दिए खेरा जी के। अगला काम करने चलें, अब हमारे पास नेक्स्ट काम क्या है, नेक्स्ट काम है हमें सेकंड कॉल को ड्यू करना है और सेकंड कॉल को रिसीव करना है। तो सेकंड कॉल को ड्यू करने की एंट्री क्या होती है, equity second and final call account debited to equity share capital account. अब अपनी आंखें कान नाक खोल के सुनो कि भाई जब हम यहां पे ड्यू करेंगे, अब तक हम क्या करते जा रहे थे, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स पे हम सारी अमाउंट ड्यू कर रहे थे, क्योंकि हमने इशू कितने करे थे, ट्वेंटी थाउजेंड शेयर्स। लेकिन अभी ऊपर वाली एंट्री में हमने क्या किया है, अपने फोर थाउ-, फोर हंड्रेड शेयर्स को फॉरफिट कर दिया। फोर हंड्रेड शेयर्स को फॉरफिट कर दिया मतलब हमने फोर हंड्रेड शेयर्स को कैंसिल कर दिया। जिन फोर हंड्रेड शेयर्स को कैंसिल किया हमने खेरा जी के, क्या खेरवा जी के पास जाके हम उनसे फर्स्ट अपनी जो फाइनल कॉल है मंगवाएंगे, क्या उनसे हम सेकंड कॉल मंगवाएंगे? बिल्कुल नहीं, क्योंकि अब उनको तो ड्यू करेंगे नहीं, क्योंकि उनसे तो मंगवाना नहीं, उनके शेयर्स तो कैंसिल कर दिए। तो मतलब जो हमें टोटल अमाउंट सेकंड कॉल की मंगवानी है वो मंगवानी है नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड शेयर्स पे। तो नाइनटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड को हम मल्टीप्लाई कर देंगे टू से, तो nineteen thousand six hundred into two, तो ये अमाउंट आ जाएगी हमारे पास thirty nine thousand two hundred rupees, thirty nine thousand two hundred rupees. मतलब जो हमें सेकंड और फाइनल कॉल ड्यू करनी है वो टोटल करनी है हमें thirty nine thousand two hundred rupees पे, ठीक है। ये हमने ड्यू कर दी सेकंड एंड फाइनल कॉल। अगला काम हम इसे रिसीव करेंगे, तो bank account debited to equity second and final account, account credited. क्या हमें thirty nine thousand two hundred rupees पूरे रिसीव हुए? बिल्कुल नहीं। सूरी नाम का शेयर होल्डर था, उन्होंने क्या किया था, अपने सिक्स हंड्रेड शेयर्स पे सेकंड कॉल पे नहीं करी, तो six hundred into two, twelve hundred minus, minus कर देंगे, तो ट्वेल्व हंड्रेड माइनस करें तो थर्टी एट थाउजेंड आ जाता है। मतलब थर्टी एट थाउजेंड शेयर हमें पैसा रिसीव्ड हुआ है फाइनल कॉल का।
समझ आया? सूरी शेयर होल्डर था जिसको हमने अलॉट करे हुए थे 600 शेयर्स, तो मतलब 600 शेयर्स पे हमें फाइनल कॉल रिसीव नहीं हुई, तो 600 इंटू टू रुपीज 1200 हो गया, 1200 रिसीव नहीं हुई। 39,200 में से जब हमें 1200 रुपीज नहीं हुई, मतलब कितनी रिसीव्ड हुई, 38,000 रुपीज। तो हमारी जो एंट्री हो जाएगी bank account debit equity share final account 38,000 rupees. सारा काम हो गया, एप्लीकेशन का हो गया, अलॉटमेंट का हो गया, फर्स्ट हो गया, फाइनल कॉल हो गया। अब नेक्स्ट काम क्या बचा है, दो काम बचे हैं। क्या काम बचे हैं, एक तो सूरी जी के हमने शेयर को फॉरफिट करना है और फिर री इशू करने हैं शेयर्स। चलो सबसे पहले सूरी जी के शेयर्स को फॉरफिट करते हैं। तो सबसे पहले तो जो share capital को हमने क्रेडिट किया उसको कैंसिल करना है क्योंकि फॉरफिट हो रहे हैं, तो उसको डेबिट कर देंगे। तो equity share capital account debited. क्या क्या होगा, जो पैसा दे चुके होंगे वो शेयर फॉरफिटेड अकाउंट में जाएगा, और जो नहीं पे किया, एक तो फर्स्ट कॉल पे नहीं करी उसको कैंसिल कर देंगे, equity share first call and to equity share second and final call. तो टोटल कितने शेयर्स थे, 600 शेयर्स थे। 600 रुपीज़ में हमने पूरे के पूरे 10 रुपीज़ मंगवा रखे थे, तो पूरे के पूरे ये हो जाएंगे 10 रुपीज़ हो जाएगा 6000 रुपीज़। अब सर आपने यहाँ पे सिक्योरिटी प्रीमियम रिजर्व क्यों नहीं डेबिट किया? अभी पिछली बार भी डिस्कस करा था कि भाई अगर पूरा पे कर दिया है तो हम उसे नहीं छेड़ते, अगर पे नहीं किया है तो हम उसे कैंसिल करते हैं। इस केस में सूरी जी ने अपनी अलॉटमेंट मनी पे कर दी थी। अगर अलॉटमेंट मनी पे कर दी थी मींस उन्होंने अपना सिक्योरिटी प्रीमियम और रिजर्व अकाउंट भी पे कर दिया होगा, मतलब सिक्योरिटी प्रीमियम की अमाउंट पे कर दी होगी, तो हम उसको उस बॉक्स में ही रहने देंगे और उसको जहां यूटिलाइज करना है वहां करेंगे, अब उसे कैंसिल नहीं करेंगे। तो इक्विटी शेयर फर्स्ट कॉल में कितनी अमाउंट थी, 600 रुपीज इंटू थ्री, सिक्स थ्री जा एटीन हंड्रेड रुपीज, और फाइनल कॉल में कितनी थी, 2 रुपीज, मतलब 1200 रुपीज। तो टोटल कितने हमारे बच गए, मतलब टोटल उन्होंने अब तक पे कर दिए थे हमें 3000 रुपीज। अगर आपको ये 3000 को चेक करना है तो देखो 600 शेयर से यही था, 3 रुपीज उसने एप्लीकेशन पे दिए थे और अलॉटमेंट में 5 रुपीज दिए थे। 5 में से 3 तो हमारे फेस वैल्यू के थे और 2 किसके थे, सिक्योरिटी प्रीमियम के। अब जो सिक्योरिटी प्रीमियम वाले हैं, जो सिक्योरिटी प्रीमियम वाली अमाउंट है उसको तो हमने एक्सेप्ट कर लिया, तो हमें कैंसिल कितने करने हैं, 3 प्लस 3 सिक्स रुपीज। ओ, हमारी जो फर्स्ट कॉल थी वो टू रुपीज की थी, एप्लीकेशन मनी टू रुपीज की थी ना कि थ्री रुपीज की। तो थ्री प्लस टू फाइव रुपीज, तो सिक्स हंड्रेड इंटू फाइव हमारे पास थ्री थाउजेंड रुपीज आ गया। ये हमारा ऐसे भी चेक हो जाएगा, नहीं तो हम बैलेंसिंग करके तो फॉरफिट की अकाउंट अमाउंट निकाल ही लेंगे। ठीक है, समझ आया। ये हमने कर दिए शेयर्स फॉरफिट सूरी जी के। नेक्स्ट काम है रीइशू करना। चलें देखते हैं अब रीइशू का क्या, क्या इंफॉर्मेशन थी। Out of these forfeited shares 800 shares were reissued to Gopal, credited at fully paid for rupees 9 per share. मतलब हमने जो शेयर इशू करा है वो इशू करा है डिस्काउंट पे at rupees 1, the whole of Khera shares being included. ध्यान से देखना, अब हमारे पास जब हमने फॉरफिट करे तो टोटल शेयर्स कितने थे, एक बार इसे इरेज कर दूं। टोटल अब हमारे पास थाउजेंड शेयर्स फॉरफिटेड थे। थाउजेंड में से हमारे खेरवा जी के थे 400 शेयर्स, खेरवा जी के थे 400 शेयर्स और सूरी जी के हैं 600 शेयर्स। यही था, थाउजेंड शेयर्स हमने फॉरफिट करें। अब जब हम री इशू करने गए तो टोटल हमने सिर्फ 800 शेयर्स को री इशू करा, टोटल 1000 शेयर्स को नहीं री इशू करा, सिर्फ 800 शेयर्स को री इशू करा। 800 शेयर्स को री इशू करा मतलब, और उसमें से खेरवा जी के सारे शेयर्स को इंक्लूड करा है, मतलब उसमें से 800 शेयर्स को जो री इशू करा है उसमें से 400 तो हमारे खेरवा जी के शेयर्स हो गए और बचे हुए 400 शेयर्स किसके हो गए, सूरी जी वाले। 400 शेयर्स खेरवा जी वाले हो गए और 400 शेयर्स सूरी जी वाले। भैया इससे इंपैक्ट क्या पड़ता है, इसका इंपैक्ट आप थोड़ी देर बाद जानेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले तो हम रीइशू की एंट्री पास कर लेते हैं। तो रीइशू की एंट्री क्या होती है, बैंक अकाउंट में पैसा आएगा, <coughs> सॉरी, बैंक अकाउंट डेबिटेड, किस रीजन से आएगा, क्योंकि हमने शेयर्स को रीइशू करा और एक ही साथ कर रहे हैं, तो equity share capital account, equity share capital account. और इस बार जो हमने इशू करा है किस पे करा है, डिस्काउंट पे इशू करा है, तो डिस्काउंट को क्या करना पड़ता है, डेबिट करना पड़ता है। और उस डिस्काउंट को हम निकालते कहां से हैं, जो हमने पैसा फॉरफिटेड में इकट्ठा किया हुआ है सबसे पहले उससे निकालते हैं। तो यही करेंगे, डिस्काउंट को डेबिट करेंगे, तो इसको नीचे कर देते हैं। तो डिस्काउंट अकाउंट को डेबिट नहीं करना, डिस्काउंट को डेबिट के बजाय कहां से निकालते हैं, शेयर फॉरफिट अकाउंट से निकालते हैं वो पैसा डिस्काउंट वाला। तो शेयर फॉरफिट Account debited. Total 800 share से 800 रुपीज पे कैपिटल में तो पूरा का पूरा 10 रुपए ट्रांसफर होगा, तो 800 इंटू 10 कितने हो गए, 8000 रुपीज, जिसमें से 1 रुपीज का डिस्काउंट था, तो 800 इंटू 1 800, 800 इंटू 9 7200 रुपीज हमारा बैंक में पैसा आ जाएगा। क्या हमारा क्वेश्चन खत्म यहाँ पे? भैया फॉरफीचर कर दिया, रीइश्यू कर दिया, खत्म नहीं। अब लास्ट काम बचा है कि जो शेयर फॉरफीट में पैसा बचा हुआ है हमारे पास, उसे ट्रांसफर करते हैं हम कैपिटल रिजर्व में। शेयर फॉरफीट में जो पैसा बचा हुआ है उसे ट्रांसफर करते हैं हम कैपिटल रिजर्व में। अब भैया मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि कितनी अमाउंट को हम ट्रांसफर करें। तो टोटल फॉरफीट में हमारे पास कितना पैसा है, सबसे पहला क्वेश्चन। तो देखो हमने दो बार हमने वो करा है, फॉरफीट करा है। पहली बार खेरवा जी के, खेरा जी के फॉरफीट में अकाउंट में है 960 रुपीज। जब मतलब खेरवा जी के हमने शेयर्स को फॉरफीट करा तो हमने फॉरफीट अकाउंट में डाले थे 960 रुपीज। और सेकेंड टाइम जब हमने सूरी जी के शेयर्स को फॉरफीट करा उस टाइम हमने फॉरफीट अकाउंट में डाले हैं 3000 रुपीज, मतलब 960 और 3000 रुपीज। अब इस इंफॉर्मेशन को मैं यहां लिख लेता हूं। देखो फॉरफीट अकाउंट में 960 रुपीज तो इनके डले हुए हैं और 3000 रुपीज इनके डले हुए हैं, तो टोटल कितने हो गए 3960 रुपीज फॉरफीट अकाउंट में। टोटल पड़े हैं 3960 रुपीज। हमने उसमें से एट एट हंड्रेड रुपीज यूटिलाइज करे, मतलब बचे हुए 3160 को हमें ट्रांसफर कर देना चाहिए। 800 रुपीज यूटिलाइज कर लिए थे डिस्काउंट देने पे, तो बच कितने गए 3160 रुपीज। इसे हमें कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर कर लेना चाहिए। तो ये आंसर हमारा हो जाएगा गलत। हमें ध्यान से देखना है, क्या ध्यान से देखना है, जो ये 3960 रुपीज पड़े हैं वो टोटल पड़े हैं 1000 शेयर्स के लिए। हमने कितने शेयर्स को रीइश्यू करा है, सिर्फ 800 को। मतलब इन फ्यूचर हम शायद वो 200 शेयर्स को दोबारा रीइश्यू करें, और जब उस 200 शेयर्स को रीइश्यू करेंगे तो शायद तब भी डिस्काउंट दे दें। तो हमें थोड़ा सा फॉरफीचर में पैसा बचा के रखना है, या बचा के अगर रखना है, जो उन 200 वाला है, 200 का जो हिस्सा है वो उसको वहीं पड़े रहने देना है। जो वो 200 शेयर्स जो रीइश्यू नहीं हुए उन शेयर्स का जो फॉरफीचर का पैसा है उसे वहीं पड़े रहने देना है। अब ध्यान से देखना, टोटल खेरवा जी के शेयर्स थे 400 और 400 के 400 रीइश्यू है, तो मतलब जो 960 रुपीज हैं वो तो पूरे के पूरे हमारे पास अवेलेबल हैं रीइश्यू करने के लिए। अब जो सूरी जी के थे टोटल 600 शेयर्स, रीइश्यू कितने हुए 400, तो मतलब इन 3000 रुपीज को हमें सिक्स फोर हंड्रेड और 200 में बांटना पड़ेगा, मतलब ये टू रेशियो वन में हो गया। मतलब इन 400 रुपीज के लिए हमारे पास 2000 रुपीज अवेलेबल है और इन टू टू हंड्रेड शेयर्स के लिए हमारे पास 1000 रुपीज अवेलेबल है।
सही बात है। थ्री थाउजेंड रुपीज थे टोटल फोर हंड्रेड शेयर्स के लिए और टोटल सिक्स हंड्रेड शेयर्स के लिए थ्री थाउजेंड रुपीज, मतलब फोर हंड्रेड का, फोर हंड्रेड शेयर्स का हिस्सा हो गया two thousand rupees, two hundred shares का हो गया थाउजेंड रुपीज। इस थाउजेंड को हम छोड़ देंगे फॉरफिट अकाउंट में, क्योंकि जब वो टू थाउजेंड, टू हंड्रेड शेयर्स होंगे रेशियो तब देखेंगे इसे। तो मतलब जो अभी हम यूज कर सकते हैं वो टोटल अमाउंट कितनी है, nine sixty plus two thousand rupees, मतलब two thousand nine sixty rupees. Total amount हमारे पास अवेलेबल है फॉरफिट में टू थाउजेंड नाइन सिक्सटी रुपीज। इसमें से हमने डिस्काउंट देने में रीइशू कर, यूज करे सिर्फ एट हंड्रेड रुपीज, मतलब हमारे पास जो बच, पैसा बच गया इसमें से एट हंड्रेड यूज कर लिए, वो बच गया टू थाउजेंड वन सिक्सटी रुपीज। इसको हम ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व में। समझ आया? इस अमाउंट को हम ट्रांसफर करेंगे कैपिटल रिजर्व में। तो एंट्री क्या हो जाएगी, share forfeited account debited 2160 to capital reserve account credited 2160। जो शेयर्स रीइशू हो रहे हैं उससे रिलेटेड जो फॉरफीचर में पैसा बचा है उसी को कैपिटल रिजर्व में ट्रांसफर करना है। जो शेयर्स रीइशू नहीं हुए उससे रिलेटेड जो कैपिटल, अ, शेयर फॉरफिट में पैसा बचा है उसको ट्रांसफर नहीं करना। जब वो रीइशू होंगे तब देखेंगे तब का क्या करना है कि भाई उसमें कितना डिस्काउंट दिया, एक्स्ट्रा दे दिया, कम दे दिया, वो तब की तब देखेंगे। ठीक है, ये हमारी सारी एंट्रीज कंप्लीट हो गई शेयर्स इशू से रिलेटेड। ठीक है, अब जब हम UPSC का पेपर दे रहे होंगे तो हमें डायरेक्ट ध्यान रखना है दो चीज़ों का, और हर क्लास के एंड में बताता हूँ कि एक तो इनकी हमें वो भी बीइंग वो लिख के पूरी वो नरेशन भी लिखनी है। हम मैं सिर्फ एंट्रीज नहीं पास कर सकते पेपर में, हमें पूरी प्रेजेंटेशन पे भी ध्यान देना है। यहाँ पे मेरा मोटिव होता है कंसेप्ट को समझाना, इसलिए मैं नरेशंस वगैरह को स्किप कर देता हूँ। और सेकंड चीज, हमें जो आंसर है उसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन और कंक्लूजन इफ पॉसिबल है तो देना है। जैसे इस क्वेश्चन में हम इंट्रोडक्शन में क्या देखते हैं कि शेयर्स की <clears throat> शेयर्स हमारे प्रीमियम पे इशू हुए हैं और प्रीमियम किस सेक्शन में होता है और प्रीमियम को कहाँ कहाँ यूटिलाइज कर सकती है कंपनी। ये सारी जो बेसिक इन्फॉर्मेशन जो हम थ्योरी पढ़ते हैं या जो हमें पता होती है उसको हम एज ए इंट्रोडक्शन हम लिख सकते हैं। ठीक है, that's all for today. Bye bye, take care, see you soon.